हेलो एवर्यूबन बेलकम बैक टू अनदर वीडियो जो दोस्तो आज की इस वीडियो में एक बहुत ही इंपोर्मेशन देने वाले हैं जो कि दोस्तो बी इबी टेग फारमिसी फिप्त समेश्टर वाले स्टेंट के लिए होने वाली है जो दोस्तो आई होप आप सभी को पता करेंडर जो कि यार रिवाइस करके जो लेटेश्ट अकेडमिक कलेंडर है वह रिलीज कर दिया है जिसमें आगर बात करें कि आपका फिप्त सेमस्टर एक्जामिसीन कपसे कंड़क्ट होगा तो वह तो आपका जनवरी मन्त में कंड़क्ट किया जाना आए है आपको सामने दिख रहा होगा according to RGPB academic calendar आपका जो examination है तो 31 December से mid January तक conduct किया जाना है मालोग first week of January से ही आपका examination start किया जाएगा लेकिन दोस्तों previous में ऐसा होता रहा है कि या December में ही आपका 5th semester का examination conduct हो चुका है इस बार पता नहीं आपका जो सहसान है वो delay कियों कर दिया RGPB ने और most probability यही है कि last week of December मतलब कि जो आपका 31 December से examination है according to academic calendar वैसा ही होगा नहीं तो फिर first week of January से आपका examination start होगा क्यूंकि दुस्तों first of January जो है उसका holiday वगरा रहता है दो से तीन दिन का या फिर एक ही दिन का माल लीजे तो उसके चलते first week of January में ही RGPB after week का conduct करेगा examination according to academic calendar में बार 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 बोल रहा हूं क्यूंकि दूस्तों previous में माल लो first week of January तक with external examination 5th और 7th semester के examination conduct हो जाते थे दूस्तों कोई दिक्कत नहीं है माल लीजे इसी मन्त की last week कि मैं आपका time to be release कर देगा RGPB और कुछी दिन बाद उसके आपका examination form का online open हो जाएगा तो आपको सारा कुछ clear हो जाएगा लेकिन दूस्तों आप लोग यही मान के चलिए कि जनवरी ही मन्त में आपका examination conduct किया जा दूस्तों thank you very much for watching take care love you all